हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज यहाँ पर हम पढ़ेंगे भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न के बारे में। बिल्कुल प्रारंभ से हम शुरू करेंगे कि भारत रत्न आखिर है क्या और इससे लेकर अब तक 2024 में ये सम्मान किसे दिया जा रहा है, पूरी यहाँ पर जानकारी लेंगे। बस वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर है, मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इसके बाद यहाँ पर बताते हैं हम कि ये जो सम्मान है वो राष्ट्रीय सेवा के लिए दिया जाता है और ये भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। ये क्वेश्चन भी आता है, ठीक है। यहाँ पर किसके द्वारा दिया जाता है? भारत सरकार के द्वारा। इसके बाद यहाँ पर ये जो सेवाएं हैं, जिस सेवा के अंतर्गत ये सम्मान मिलता है वो है कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा और खेल। इन इन क्षेत्रों में अगर सर्वोच्च काम किया गया है तो उसको ये सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दिया जाता है। इसकी जो शुरुआत थी वो की थी 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद जी के द्वारा। और दूसरे अलंकरणों के अलंकरणों के साथ साथ इसको भी क्या है, अगर आपको ये सम्मान मिला है तो आप अपने नाम के आगे इस सम्मान को नहीं लगा सकते पदवी के रूप में, ये यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। पहले इस सम्मान को जो है मरणोपरांत नहीं दिया जाता था, लेकिन 1955 में इस सम्मान को मरणोपरांत भी देना प्रारंभ कर दिया गया। और फिर मैं आपको अभी आगे बताऊंगी कि 1955 के बाद सबसे पहले मरणोपरांत सम्मान जो है वो किसे मिला था। अब यहाँ पर देखिए एक और है इम्पोर्टेंट बात जो ये कि 14 व्यक्तियों को अब तक मरणोपरांत सम्मान ये दिया जा चुका है, उसके बाद जब से ये नियम लागू हुआ है। ये है भारत रत्न जो कि सम्मान के रूप में दिया जाता है, जो भी भारत रत्न बनता है उसके लिए। तो ये देखिए, ये तावे का पीपल के पत्ते के समान आकृति है। इसके बीच में ये जो है ये प्लेटिनम का सूरज बना हुआ है। इसके नीचे लिखा है भारत रत्न, जो कि चांदी का लिखा रहता है। किसका लिखा रहता है? चांदी का लिखा रहता है। ये सब बात बता रही हूँ। ये है फ्रंट, ये है बैक साइड। बैक साइड में ये हमारा राष्ट्रीय चिन्ह बना है यहाँ पर, और राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे यहाँ पर सत्यमेव जयते लिखा है। और इसको हमेशा जब भी पहनाया जाता है तो आपको सफ़ेद फीते में पहनाया जाता है, वाइट कलर के फीते में। तो इस ये सब बातें इंपॉर्टेंट हैं। ये हमारा भारत रत्न जो कि दिया जाता है, और केवल भारत रत्न दिया जाता है, इसमें आपको जब ये सम्मान मिलता है कोई धनराशि नहीं दी जाती है, ये भी बात यहाँ पर है। तो यहाँ पर पूरा पढ़ लेते हैं। और इसके साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट है कि एक वर्ष में अधिकतम तीन व्यक्तियों को ही भारत रत्न दिया जा सकता है। यानी कि अगर आप चाहते हैं, आपको लगता है कि ये भारत रत्न है हमारे, इनको हम सम्मान दें, तो तीन से ज़्यादा लोगों को नहीं दे सकते। केवल तीन लोग एक वर्ष में भारत सरकार दे सकती है ये भारत रत्न पुरस्कार, ठीक है। सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। इसमें वही बात, तावे की पीपल के पत्ते पर सूर्य की प्लेटिनम की छवि के संग देवनागरी लिपि में भारत लिख, भारत रत्न लिखा रहता है जो कि चांदी का होता है। सफ़ेद रंग के फीते के साथ गले में पहना जाता है और पीछे की तरफ राष्ट्रीय चिन्ह और मोटो लिखा है सत्यमेव जयते। पहले जो था मूल रूप में, पहले भारत रत्न जो था ये याद रखिएगा, इस सम्मान का जो पदक का डिज़ाइन था वो 35 मिलीमीटर गोलाकार स्वर्ण मेडल था। ये पहले सोने का मेडल था जिसमें सामने एक सूर्य बना था और ऊपर हिंदी में भारत रत्न लिखा था ऊपर, और नीचे पुष्पहार बना था, ठीक है। पहले मूल रूप से आ सकता है क्वेश्चन में, और पीछे की तरफ राष्ट्रीय चिन्ह और मोटो जैसे आज बना है वैसे बना था। तो इस चीज़ को भी दिमाग में रखिएगा कि पहले किस तरह का बना था। इस सम्मान में केवल आपको प्रमाण पत्र और जो तमगा है, ये जो मेडल है वो मिलता है, लेकिन कोई धनराशि नहीं मिलती है। इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं कि 2024 में किसको मिल रहा है भारत रत्न, तो कर्पूरी ठाकुर है पूर्व मुख्यमंत्री बिहार के, ये हैं, इन्हें मिल रहा है ये पुरस्कार और इन्हें जननायक के नाम से भी जाना जाता है। ये दो बार मुख्यमंत्री रहे हैं, ठीक है, ये इसके नीचे है, यहाँ पर दो बार रहे मुख्यमंत्री बिहार के कर्पूरी ठाकुर जी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा जाएगा। पूरा यहाँ पर लिखा हुआ है ये, और ये पूरा यहाँ पर देखिए, मैं इसको डिटेल में आपको बता देती हूँ थोड़ा सा ब्रॉड करके। ये देखिए, 24 जनवरी 1924 को हाँ, समस्तीपुर के पितौंछिया, अब कर्पूरी ग्राम कहते हैं इसे, इन्हीं के नाम से है, में ये जन्मे थे। इनको जननायक कहते हैं। और उन्नीस सौ बावन में पहली बार विधानसभा में जीतने के बाद कभी ये चुनाव नहीं हारे थे। उन्नीस सौ सड़सठ में उप मुख्यमंत्री बनने पर अंग्रेजी की अनिवार्यता इन्होंने खत्म कर दी थी। दो बार बिहार के मुख्यमंत्री रहे ये, 22 दिसंबर 1970 से 2 जून 1971 तक और 24 जून 1977 से 21 अप्रैल उन्नीस सौ उनासी तक, ठीक है। ये कर्पूरी ठाकुर जी हैं जब यंग एज की इमेज है, और ये जो इमेज थी पहले वो थी इनकी बाद की इमेज। इसके बाद यहाँ पर ये पूरा लिखा है, और ये जो सम्मान की घोषणा है इन्हें मरणोपरांत मिलेगा ये सम्मान। और इस सम्मान की घोषणा जो थी वो 23 जनवरी की संध्या को की गई थी, जब क्योंकि 24 जनवरी को इनकी सौवीं जयंती थी कर्पूरी ठाकुर जी की। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि कब इसकी घोषणा की गई, तो कर्पूरी ठाकुर जी की सौवीं जयंती की पूर्व संध्या पर इसकी घोषणा की गई, ठीक है। कर्पूरी ठाकुर जी का जो निधन है वो 17 फरवरी 1988 को हो गया था। और इसके बाद यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, कर्पूरी ठाकुर जी सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले बिहार के तीसरे व्यक्ति हैं ये, ठीक है। और इसके साथ साथ यहाँ पर कर्पूरी ठाकुर जी पिछड़े वर्गों के हितों की वकालत करने के लिए जाने जाते थे। वे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पाने वाले, ये वही बात जो ऊपर हेडिंग में लिखा है, तीसरे व्यक्ति होंगे। इनसे पहले प्रथम राष्ट्रपति जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, जिन्होंने ये सम स्टार्ट किया था सर्वोच्च नागरिक सम्मान, इनको मिला। इसके बाद लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी को ये सम्मान दिया गया और फिर बिहार में जन्मे बिस्मिल्लाह खान जी को भारत रत्न दिया गया था, जबकि उनकी कर्म भूमि जो थी, जन्मभूमि बिस्मिल्लाह खान की जो थी वो बिहार थी।
लेकिन कर्मभूमि उत्तर प्रदेश के बनारस में रही और उनका परिवार आज भी काशी में रहता है, ठीक है। तो ये तीन लोगों को जो है वो बिहार के लोगों को ये सम्मान मिल मिल रहा है। तो इस चीज़ को मतलब ये जो है यहाँ पर राष्ट्रपति देखिए राजेंद्र प्रसाद जी, लोकनायक जयप्रकाश नारायण जी को ये सम्मान मिला है और बिहार में जन्मे बिस्मिल्लाह खान जी को। तो ये चीज़ है यहाँ पर। तो ये तीसरे व्यक्ति होंगे बिहार के, क्योंकि तीसरे व्यक्ति क्यों होंगे? क्योंकि बिस्मिल्लाह खान जी जो हैं उन्हें अब बनारस का माना जाता है। कहाँ का? बनारस का। उस हिसाब से तो ये चौथे हुए वैसे, अगर इनको क्या नाम है कर्पूरी ठाकुर जी को अगर बिस्मिल्लाह खान जी को भी ऐड कर लिया जाए तब, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। कुल अलंकरण आज तक कर्पूरी ठाकुर जी को ऐड करने के बाद 49 है, ठीक है। ये फोर्टी नाइन्थ इनको नंबर का पुरस्कार मिलेगा, ये जो है भारत रत्न, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पर दे दिया। प्रथम सबसे पहली बार ये जो भारत रत्न पुरस्कार था वो सर्वपल्ली राधाकृष्णन को मिला था उन्नीस सौ चौवन में, और उन्नीस सौ चौवन में तीन लोगों को पुरस्कार मिला था, ठीक है। उसमें राजगोपालाचारी जी भी थे और सी वी रमन जी भी थे। राजगोपालाचारी जी को तो आप जानते होंगे, हिस्ट्री जिन्होंने पढ़ी होगी, ये स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। तो इन तीनों लोगों को मिला था, लेकिन सबसे पहले जो दिया था वो सर्वपल्ली राधाकृष्णन को था, इसीलिए पहला नाम इन्हीं का आता है। फिलहाल तीन लोगों को मिला था। इसके बाद अलंकरण की दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार चौबीस से बीच में जो है किसी को नहीं मिला, इससे पहले 2019 में मिला, ठीक है, तब 2024 में, और इनको 19 वालों को बीस, 2020 में दिया गया। तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो 2019 में तीन लोगों को मिला, क्योंकि तीन से ज़्यादा को तो मिल ही नहीं सकता, नानाजी देशमुख जी को, भूपेन हजारिका को और प्रणब मुखर्जी जी को। तो ये प्रणब मुखर्जी जी की बाद में देहांत हो गया था 2020 में कोविड की वजह से। तो ये तीन लोगों को जो है 2019 में मिला, अब 2024 में कर्पूरी ठाकुर जी को मिल रहा है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि सचिन तेंदुलकर जी एक ऐसे अकेले खिलाड़ी हैं जिन्हें भारत रत्न दिया गया था 2014 में, और वह भारत रत्न पाने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति भी हैं। दो बातें हैं, एक तो अकेले खिलाड़ी हैं सचिन तेंदुलकर जी, और दूसरा सबसे कम उम्र का भारत रत्न पाने वाले व्यक्ति भी हैं। उन्नीस सौ छियासठ में ही देखिए, और जब 1965 में इस बात को कहा गया कि जो मरणोपरांत जो है पुरस्कार दिया जाएगा, तो मरणोपरांत उन्नीस सौ छियासठ में सबसे पहली बार लाल बहादुर शास्त्री जी को पुरस्कार ये दिया गया था। मैंने आपसे कहा था कि बने रहिए वीडियो में, लास्ट में पता चलेगा आपको कि सबसे पहले मरणोपरांत किसको पुरस्कार दिया गया था, तो लाल बहादुर शास्त्री जी को। अब ये जो भारत रत्न से सम्मानित हस्तियों की पूरी यहाँ पर सूची है, ये एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए दो, दो हज़ार उन्नीस से मतलब ऑपोजिट चल रहा है, डाउनवर्ड्स। 2019 में मैंने आपको पहले ही बता दिया, उसके बाद क्योंकि 19 के बाद दिया ही नहीं गया किसी को, 24 में आप कर्पूरी ठाकुर जी को दिया जा रहा है, फिर ये 15 में देखिए बीच बीच में ज़रूरी नहीं, वैसे तो प्रति प्रतिवर्ष आप दे सकते हैं ये पुरस्कार, लेकिन ऐसा भी नहीं कि प्रतिवर्ष कंपलसरी हो, ये भी नहीं है, ठीक है। जब लगे तब दीजिए। तो ये 2015, 14, फिर 8 में इस तरह से ये पुरस्कार जो है ये दिए गए हैं। ये पूरी यहाँ पर लिस्ट है, इसको आप देख लीजिएगा। इसको मैं स्क्रॉल कर दे रही हूँ जिससे कि आप लोग इसको देख सकें। तो ये पूरा दे रखा है यहाँ पर, ये देखिए, ये पूरा उन्नीस सौ चौवन में मैंने आपसे कहा था तीन लोगों को मिला था, तो ये उन्नीस सौ चौवन के सबसे पहली बार मिला, ये उन्नीस सौ चौवन में। तो इस तरह से पूरी वीडियो थी, पूरी जानकारी मैंने आपको देने की कोशिश की है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में। अब मैं और जो भारत रत्न के बाद दूसरे पुरस्कार हैं जो पद्म पुरस्कार होते हैं उनकी वीडियो लेकर आऊँगी और उसमें आपको बताऊँगी कि 2024 में कितने लोगों को ये पुरस्कार मिल रहे हैं। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।